राम जिसकी इनकम एक लाख पचास हजार है, भाई आपका मैं क्लियर बताऊं, जो बच्चे ऑफलाइन में बैठे हैं वो चुपचाप सिर्फ सुने इसको तो सही रहेगा। मैंने वैसे आज याद करने के लिए टेस्ट के लिए भी बोला था। ये देखिए राम जो है पांच लाख रुपए का है, सॉरी डेढ़ लाख रुपए की इनकम है, इसका टैक्स लाइबिलिटी कैसे निकालेंगे? अब राम तो सबसे पहली बात एसएससी ही नहीं है। सर क्यों नहीं है एसएससी? क्योंकि इसकी इनकम टैक्स लाइबिलिटी के बराबर ही नहीं है, तो इसका टैक्सेबल इनकम हमें नहीं निकालना। पहली बात, कई बार क्वेश्चन में आपको लगे कि किसी की इनकम दो लाख आ रही है, तीन लाख आ रही है और क्वेश्चन बोल दे टैक्स लाइबिलिटी निकालो, तो आपको वहां देना पड़ेगा he is not liable to pay tax, ये लाइबल ही नहीं है। ठीक है, एग्जाम्पल लेता जा रहा हूं, वन। एग्जाम्पल नंबर टू, मान लेते हैं राम की इनकम चार लाख रुपए है। सर इसकी तो निकलेगी, कैसे निकालेंगे वो भी देखिए। Up to up to two fifty zero. इसके बाद नेक्स्ट, अगर नेक्स्ट देखा जाए ना तो नेक्स्ट टू फिफ्टी होता है, लेकिन टू फिफ्टी लाइक है ही नहीं, तो नेक्स्ट वन फिफ्टी बचेगा। समझना बात को, काफी बच्चे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, समझ में आया डेढ़ लाख कैसे बचा? ढाई लाख का हिसाब हो गया, अब चार लाख की इनकम थी, ढाई का हिसाब बच गया तो डेढ़ लाख बचा। डेढ़ लाख का कितने परसेंट होता है? पांच, तो पांच परसेंट इसका निकालेंगे तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड। टोटल टैक्स कितना हुआ इसका? हालांकि इसे टोटल टैक्स देना चाहिए सेवेंटी फाइव हंड्रेड, लेकिन मैंने बताया लोगों ने मुद्दा बनाया तो गवर्नमेंट ने बोला पांच लाख तक माइनस, तो गवर्नमेंट ने क्या करा इसके बाद लेस कर दिया यहां से, लेस रिबेट, ये आपने याद रखना है रिबेट। रिबेट कितना है हमारा 87 ए, कैपिटल ए है, यहां पे कैपिटल ए और स्मॉल ए का भी बहुत अपने आप में इंपॉर्टेंस है। बोला गया कि आपको 87 ए में गवर्नमेंट ने जब लॉ बनाया तो क्या बोला कि 87 ए में आपको रिबेट मैक्सिमम दिया जाएगा 12,500 रुपए तक, यानी आपका टैक्स लाइबिलिटी कुछ भी बनता हो, अगर आपकी इनकम पांच लाख रुपए या उसके अंदर है तो 12,500 तक आपको डिस्काउंट दिया जाएगा, यानी रिबेट दिया जाएगा, छूट दिया जाएगा। तो यहां पे देखा जाए तो पिछहत्तर सौ चेक क्या करें सर? सर इनकम चार लाख है, लॉ क्या कहता है मैं लिख रहा हूं, 87 ए क्या कहता है? 87 कहता है if income does not exceed rupees five lakh then rebate then rebate या देन रिबेट बोल दिया, वैसे डिडक्शन तो नहीं बोला, रिबेट अलाउड अप टू बारह हजार पाँच सौ। सर सेक्शन ने इतनी बातें बोली हुई है, कहता है कि अगर आपकी इनकम एक्सीड नहीं कर रही है पाँच लाख से तो आपको बारह हजार पाँच सौ तक का टैक्स लाइबिलिटी में छूट दिया जाएगा। अब इसकी इनकम कितनी है सर? एक्सीड नहीं कर रहा तो ये रिबेट के लिए एलिजिबल है या नहीं है? कितने रुपए तक? बारह हजार पाँच सौ रुपए तक। लेकिन इसकी इनकम टैक्स लाइबिलिटी बन रही है पिछहत्तर सौ, तो रिबेट माइनस हो जाएगा कितने? टैक्स लाइबिलिटी कितनी हो गई? इसको सरकार को कोई टैक्स नहीं देना। अब चार परसेंट वाला मुद्दे की बात है, आप इस पे चार परसेंट लगाओगे तो वो तो जीरो ही आना है अल्टीमेटली, ठीक है। चलिए केस नंबर थ्री, मान लीजिए राम की इनकम पाँच लाख रुपए है। कितनी इनकम बताई मैंने राम की? पाँच लाख। तो क्या होगा यहाँ पे सर? सर यहाँ पे होगा अप टू टू फिफ्टी, कितने होंगे? जीरो, जिसे मैं नील लिख रहा हूँ। नेक्स्ट, अब भाई ढाई लाख कट गए तो पाँच में से ढाई तो ढाई तो बच रहा है ना, तो नेक्स्ट टू फिफ्टी कितने रुपए? बारह हजार पांच परसेंट, मैं लगा देता हूं पांच परसेंट, नहीं तो पूछेंगे डायरेक्ट पता नहीं कहां से अमाउंट आ रहा है। एट द रेट फाइव परसेंट के हिसाब से बारह हजार, और तो इसके इनकम नहीं है, पांच लाख बराबर कर दिया हमने इसका। अब आ गया हमारा बारह हजार पांच सौ। क्या इसकी इनकम पांच लाख से एक्सीड है या नहीं है? नहीं है, तो क्या ये रिबेट के लिए एलिजिबल है? बिल्कुल सर। अब लेस कर देंगे एटी सेवन ए रिबेट मैक्सिमम कितना जा सकता है? बारह पांच सौ। इसकी टैक्सेबल इनकम क्या हो गई? जीरो। चलिए सर, समझ में आ रहा है यहां तक? अब ले लेते हैं मिस्टर एक्स, जिसकी इनकम है, मिस्टर एक्स की इनकम छह लाख रुपए। मैं इनकम बता रहा हूं, इनकम पे लाइबिलिटी, इसके अंदर डिडक्शन वगैरह की कोई चर्चा नहीं है, सब कुछ करके मैं दे रहा हूं, सिर्फ आपको टैक्स लाइबिलिटी निकालना सिखा रहा हूं यहाँ पे। इसकी इनकम कितनी है? छह लाख। सर निकालते हैं, क्या कहता है लॉ? अप टू टू फिफ्टी क्या रहेगा हमारा? निल। नेक्स्ट 250 what at the rate, at the rate 5%, जो कि निकल के आता है कितने रुपए? 12,500। क्या बचा है कुछ और? 1 लाख रुपए बचा है, क्योंकि 5 का हिसाब किताब हो गया, एक बचा। नेक्स्ट 1 लाख, क्या स्लैब रेट आ जाएगा? सीधा 20%, यानी 20,000। कितने आ गए? 32,000। 87 ए क्या कहता है भाई, तेरी इनकम अगर 5 लाख रुपए तक है तब तू मुझे अप्लाई कर सकता है, अदरवाइज तेरी हिम्मत नहीं है कि मुझे अप्लाई करे। कौन कहता है? 87 ए। अब इसकी इनकम कितनी है? क्या 87 ए अप्लाई हो सकता है? नहीं हो सकता। अब सीधा लगेगा यहाँ पे क्या, प्लस 4%, जिसे मैं सेस बोल देता हूँ, हेल्थ एजुकेशन सेस होता है, वैसे मैंने सेस लिख दिया शॉर्ट फॉर्म में। सर 4% किसका? 32,500 का 4%, 1300 रुपए। टैक्स लाइबिलिटी 33,800। ठीक है, मैं भी काफी सारे एग्जाम्पल लूँगा, जितने माइंड में डाउट चल रहे हैं, थॉट चल रहे हैं, सब चीज आपका क्लियर हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत समझ में आ रहा है? और एग्जाम्पल ले चलिए। मिस्टर एक्स इनकम 5,05,000, मिस्टर एक्स की इनकम कितनी रखी मैंने? 5,05,000, अप टू 250, क्या इनकम होगा? निल। नेक्स्ट, नेक्स्ट 250, क्या इनकम होगा? एट द रेट 5%, जो कि आ जाता है हमारा 12,500। नेक्स्ट कुछ बच रहा है क्या? 5,000 बच रहा है। एट द रेट 20% 1,000, टोटल आ गया 87 ए लगेगा या नहीं लगेगा? कमेंट में भी बताइए, आप भी बताइए मुझे, क्या 87 ए लगेगा या नहीं लगेगा? क्योंकि 87 ए क्या कहता है, अगर इनकम रही 5 लाख रुपए तक, अगर 5 लाख एक रुपए भी हो गया ना तो 87 ए नहीं लग सकता यहाँ पे। जो बच्चे लाइव हैं वो भी जवाब दे, जवाब आ गया नो। इसका मतलब सर देख रहे हैं 4% क्या लग जाएगा? सेस। ये सही से लिख देते हैं सी ई डबल एस। यानी आप एक चीज, मैं ये सिर्फ इसलिए करके दिखा रहा हूं, निकाल तो आप भी लेते, यानी सर पांच हजार रुपए अगर इनकम हमारी कम होती, देख रहे हो कितना, ये देखो लॉ थोड़ा समझ में नहीं आया, पांच हजार रुपए इनकम ज्यादा क्या कमा लिए तुमने, तो चौदह हजार रुपए मेरे से वसूल लिए। पहले क्या था, पांच लाख के इनकम पे कितना था, बस पांच, कितने रुपए ज्यादा कमाए, पांच हजार, गवर्नमेंट ने कितने वसूल लिए, चौदह हजार चालीस रुपए। यानी हर व्यक्ति आज के टाइम पे चाहता है यार मेरी इनकम ना पांच लाख तक रुक जाए, उसके लिए वो अलग-अलग क्या करता है, टैक्स के प्लानिंग करता है। हम टैक्स चोरी का भी वर्ड यूज नहीं करेंगे, टैक्स प्लानिंग वर्ड यूज करेंगे कि इधर इन्वेस्टमेंट किया जाए, ये किया जाए। तो एक ये चीज है एटी सेवन ए आपको लगाना आ गया होगा। चलिए एक क्वेश्चन मैं आपको दूं, एक आठ लाख वाला तो किया था, एक क्वेश्चन मैं आपको और करके दिखा देता हूं। मिस्टर एक्स इनकम तीस लाख, एक क्वेश्चन मैं आपके सामने करना जा रहा हूं फटाफट से, आप भी इसके बाद दूसरा क्वेश्चन दूंगा, आपने करना है। मिस्टर एक्स का इनकम कितना है, तीस लाख, अप टू टू फिफ्टी निल। आगे क्या आएगा, नेक्स्ट, नेक्स्ट टू फिफ्टी फाइव परसेंट क्या आएगा, बारह हजार पांच सौ। इसके बाद नेक्स्ट कितने, तीस लाख की है, दस का अभी पांच का हिसाब हुआ है, तो next five lakh at the rate twenty percent यानी एक लाख। इसके बाद बैलेंस कितने बच गए सर, अभी कितने का हिसाब हो गया, दस का बच था, इनकम कितना बचे, कितने, बीस लाख पे कितने परसेंट। अब देखो आपको पता लगेगा कि टैक्स क्या हो गया हमारा, छह लाख बारह हजार पांच सौ। अब इसके बाद भी सरकार को चैन नहीं आया, ओके सात लाख रुपए, सात lakh at the rate four percent cess, तो सात लाख बारह हजार पांच सौ पे फोर परसेंट सेस अट्ठाईस हजार पांच सौ रुपए, इतने में तो अपने बच्चे को पढ़ा लेगा ये। सेवन फोर वन, देखो अगर तीस लाख की इनकम आपकी हो रही है ना, तो तीस लाख के इनकम पे खुश होने की जरूरत नहीं है, आपकी इनकम सिर्फ और सिर्फ साढ़े बाईस लाख रुपए ही मानी जाएगी, क्योंकि ये तो सरकार को ही देना है। यानी आपकी पांच लाख रुपए तक इनकम है ना तो आपको इशू नहीं है। जैसे ही पांच लाख से ज्यादा बढ़ता है ना तो गवर्नमेंट आपके ऊपर बहुत तेजी से आपसे कलेक्शन की तरफ बढ़ जाता है। अगर इसकी इनकम होती ना पचास लाख रुपए, पचास लाख रुपए, तो गवर्नमेंट बोलती इतना ज्यादा कमा रहे हो, पचास लाख पे गवर्नमेंट को दे रहे हैं, फिर भी बोलती दस परसेंट और लाओ, जहां पे लग जाता है सरचार्ज। अगर किसी की इनकम पचास लाख से लेके एक करोड़ रुपए के बीच में होता है तो वहां लग जाता है सरचार्ज। हमारे क्वेश्चन के लिए इररिलेवेंट है, बस मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है ना। अगर एक करोड़ से दो करोड़ होती है तो गवर्नमेंट बोलता है और पंद्रह परसेंट जोड़ के लाओ, ठीक है ना। दो करोड़ से पांच करोड़ होता है तो गवर्नमेंट कहती है अब और थोड़ा सा बढ़ा के दो। यानी गवर्नमेंट का पर्पस पता है क्या है कि आपके पास ज्यादा पैसे ना छोड़ा जाए, गवर्नमेंट के यूज में आ जाए। अब ये बेचारा कितनी मेहनत करके तीस लाख रुपए कमाएगा पूरे साल में, और इसने जो भी कमाया कितने रुपए टैक्स देना होगा, सात लाख इकतालीस हजार रुपए टैक्स देना होगा। अब फिर ये पर्सन आपके पास आएगा और बोलेगा थोड़ी मेरी इनकम कम कर दो और कुछ ऐसे मेरे लिए टैक्स प्लानिंग कर दो जिससे कि हमारा टैक्स लाइबिलिटी कम हो जाए। मैं क्या करूंगा, मान लो मैंने बहुत जगह उसे इन्वेस्टमेंट करवाया, एफडी कर दो, अपने पेरेंट्स के मेडिकल पे डाल दो, किसी हैंडीकैप की मदद कर दो, चैरिटी में डाल दो, इंश्योरेंस ले लो, बहुत जगह कराया। ऐसे कर करके मैंने उसके मान लो पांच लाख रुपए अगर मैंने कम करवा दिए टैक्स प्लानिंग के थ्रू, तो पांच लाख कम कराते ही उसके इनकम पता ही कितनी हो जाएगी। अब पच्चीस लाख के ऊपर टैक्स लाइबिलिटी आपको निकालोगे ना जब आप, तो क्या आएगा? देखो मैंने टैक्स प्लानिंग करा उसका, पच्चीस लाख रुपए की इनकम पे क्या आएगा, अप टू टू फिफ्टी। मैं चीजें बता रहा हूं जो आगे रियल लाइफ में काम आएगी आपकी। नेक्स्ट, अब डायरेक्ट लिखूंगा मैं, कितने आएंगे नेक्स्ट, अब कितने बच गए, पंद्रह लाख, कितना होगा, साढ़े चार लाख। कितने टैक्स हो गए बताना, साढ़े चार, साढ़े पांच, पांच लाख। हमने थोड़ा सा दिमाग लगाया, सेस को छोड़ देते हैं, सेस तो अब बच्चा सा लग रहा होगा, कुछ है ही नहीं, मेन तो इस पे परसेंटेज पे। थोड़ा सा मैंने उसको गाइडेंस किया तो वो सात लाख बारह हजार से उसकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी बन गई, पांच लाख बासठ हजार पांच सौ। टोटल अगर टोटलिटी में देखो तो लगभग लगभग डेढ़ लाख का फायदा हो गया। लेकिन अगर आपको टैक्स की नॉलेज नहीं है तो आप चुपचाप जाके इस पे टैक्स दोगे। अगर आपको टैक्स की नॉलेज है तो आप टैक्स इस पे जाके दोगे अपनी प्लानिंग करके। इसलिए सभी व्यक्ति को, डॉक्टर को, इंजीनियर को, आईटी में जितने काम है उनकी सैलरी बीस बीस, पच्चीस पच्चीस, तीस तीस लाख रुपए। वो हम जैसे कॉमर्स के स्टूडेंट को, हम जैसे कॉमर्स के जो प्रोफेशनल है उनको चूज करते हैं, सर हमारे टैक्स के बारे में बताइए, हम बता देंगे उसको कुछ ऐसी प्लानिंग, उसके कितने इनकम बच गए, बताओ, डेढ़ लाख रुपए इनकम बच गए। अगर मैं हम इतनी छोटी सी पढ़ाई करके उसको एक प्लानिंग बना के हमने बोला हमारी फीस बीस हजार रुपए है, बीस हजार रुपए दीजिएगा तो आपका हम टैक्स बचा देंगे प्लानिंग करके, तो बताओ सामने वाला व्यक्ति बीस हजार मुझे देना अच्छा समझेगा या सरकार को सात लाख बारह हजार पांच सौ टैक्स देना पसंद करेगा? बीस हजार। हमारी जो ये नॉलेज है ये हमने बस थोड़ा सा दिमाग लगाया, वहां इंप्लीमेंट किया, उसके कितने रुपए बचा दिए हमने, डेढ़ लाख रुपए, जिसका हमें रेमुनरेशन कितना मिल गया, बीस हजार रुपए। तो ऐसे बड़े सारे क्लाइंट होते हैं, income tax की मैं बात कर रहा हूं, ये क्या सब्जेक्ट है, ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे। डॉक्टर को पता नहीं है उसे इंजेक्शन देना आता है, इंजीनियर को पता नहीं है उसे मकान बनाना आ रहा है, कार बनाना आ रहा है, उसको इतना दिमाग नहीं है, लेकिन आपको पढ़ाया इसलिए जा रहा है कि भैया आप टैक्स इसलिए पढ़िए, आप लोगों के टैक्स की प्लानिंग बताइए, आप लोगों को टैक्स के बारे में कंसल्टेंसी दीजिए। तो आपकी ये जो फीस है ना बीस हजार रुपए, दैट इज कंसल्टेंसी फीस। आपने इसको टैक्स चोरी करना नहीं सिखाया, टैक्स का क्या बता दिया, प्लानिंग बता दिया। तो टैक्स प्लानिंग समझाने की आपको फीस मिलती है, ठीक है। तो मैंने यहां पे दिया है, कुछ क्वेश्चंस आपको दूं मैं करने के लिए, चलिए ये पहले नोट करेंगे, पहले यहां तक समझ में आ गया या और भी एग्जांपल लूं, समझ में आ गया? ये किसकी इनकम सीख रहे हैं, इंडिविजुअल की। इंडिविजुअल की में भी नॉर्मल इनकम, इंडिविजुअल में भी बड़े सारे कैटेगरी है, वो भी टैक्स रेट देखेंगे। हाँ जी, फोर परसेंट तो फिक्स है। सरचार्ज सिलेबस में गिवन है, लेकिन एग्जाम में ऐसा कोई इनकम आएगा ही नहीं जो पचास लाख रुपए से ऊपर हो। मैं रेट लिखवाऊंगा, मैं कुछ चीजें अभी बता दूं। देखो सर न्यू रिज्यूम नहीं बताया, नहीं बताया क्योंकि मैं अभी बताऊंगा तो कंफ्यूजन क्रिएट होगी, क्यों बताऊं। लेकिन क्या आप कभी नहीं बताओगे? ऐसा नहीं है, मैं बताऊंगा जरूर। सर सरचार्ज नहीं बताया क्लियरिटी में, अभी नहीं बताया, फालतू में आप सरचार्ज पे और टैक्स रेट पे क्यों टेंशन लोगे? आगे बताऊंगा मैं, जब आप थोड़ा सा बिल्डअप हो जाएगा ना, आपका माइंड डेवलप हो जाएगा थोड़ा सा, क्योंकि न्यू सब्जेक्ट है सर ये, थोड़ा सा माइंड डेवलप होगा ना तो मैं बीच बीच में वो चीजें बताता जाऊंगा। सरचार्ज भी बताऊंगा, न्यू रिज्यूम भी बताऊंगा, साथ के साथ कैपिटल गेन का टैक्स रेट भी अलग होता है, एक सौ ग्यारह ए होता है, एक सौ बारह ए होता है, जितने भी आपके टैक्स हैं सारे मैं अलग अलग टाइम आने पे मैं बताता जाऊंगा। कुछ भी चीज एग्जाम से पहले आपका जो बुक है गिरीश आहूजा, उसका एक एक पेज आपको पता होगा कि कहाँ पे क्या सेक्शन है, कुछ भी नहीं छोड़ा होगा। हाँ, जो इंपॉर्टेंट नहीं होगा डेफिनेटली मैं आपको बता दूंगा कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी एग्जाम में समझा दूंगा, पढ़ के चले जाना, दैट्स इट, ठीक है ना। क्योंकि मैं बताऊं तो मैं काफ़ी टाइम से टैक्स की बुक तो लिख ही रहा हूं, आप देखोगे टेन ईयर वगैरह भी मार्केट में आएगा तो उसमें भी वीडियोस वगैरह मिल जाएगी, तो उसकी चिंता मत करो, बिल्कुल डीयू के अकॉर्डिंग मैं चल रहा हूं या अदर यूनिवर्सिटी है वो भी अप्लाई कर सकते हैं इसको।
सीए के अकॉर्डिंग नहीं है, सीए का हमारा एक साल पीछे चलता है दिल्ली यूनिवर्सिटी। तो कोई बच्चा सोचे कि हम इस टैक्स को पढ़ के हम सीए का पेपर देंगे तो बहुत सारे प्रोविजन होंगे जो मुझे पुराने पढ़ाने पड़ेंगे, अमेंडमेंट बाद में होगा। हाँ, आप जो मुझसे पढ़ोगे, जो चीजें बदलाव होगी उसे सेल्फ पढ़ के आप सीए का एग्जाम डेफिनेटली दे सकते हो, उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। एक क्वेश्चन आपको दे, दो मिनट में करके दिखाओगे? शॉर्ट्स तो एक मिनट में बना लेते हैं, तो क्वेश्चन दो मिनट में तो होना चाहिए ना। राम की इनकम, सभी से उम्मीद करूँगा करेक्ट आंसर दे। राम की इनकम 45 लाख है, इसकी टैक्स लाइबिलिटी जो ऑफलाइन बच्चे बैठे हैं वो भी, जो लाइव क्लास के अंदर बैठे हैं वो भी बताएँ इसकी टैक्स लाइबिलिटी क्या आएगी। यस, पाँच लाख एक पे भी बारह हजार पाँच सौ माइनस नहीं करने दिया जाएगा, बिल्कुल सही है। हाँ, अगर वो बोल रहे हैं कि पाँच हजार डोनेट कर दे तो बच सकता है।